तंबाकू सेवन से कैंसर दिल का दौरा फेपणों के रोग जैसी कई जानलेवा विमारियां होती हैं इस फिल्म अथ्वाकारिक्रम में दिखाए गई कलाकार किसी भी प्रकार के तंबाकू उत्पादों जैसे की बेड़ी, सिग्रेट, खैनी, जर्दय त्यादी के सेवन का समर्थन या प्रचार नहीं करते हैं हम रोज बचास नए मरीज देख रहे हैं महीने में करीब एक हजार असी से नब्बे प्रतिशत मू के कैंसर तंबाकू चबाने से होते हैं ये मुकेश की कहानी है अफसोस, मुकेश बच नहीं सका और वो सिर्फ चौबी साल का था खैनी, पान, गुटका, पानमसाला, सब जान लेवा हैं जाने से तंदित के तंदित से नहीं साल का तंद पते हन्साम कर दो कर दो दोंए पrage ज vibes खूंग ज ऑन दो में प्यूंग के जूंग वेल्स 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 अब देखा नहीं जाता एक काम क्यों नहीं करते भोला भाई से कहकर इसे मरवा क्यों नहीं देते कहीं मैं पागल नहीं हो जाओं काम के जाओं आधायर झाल, क्यों झाल, कर दो पूला है, को सब उला है झाल, कि तो अपाय है. झाल, कि झाल, कि तो इसका विला है? अखाया! कि एतस कोुरू... बोल बोल बोला और कितने दिन मुझे ऐसे लटका कर रहा है कल ही रात को तेरी वीवी हमारे हाथ लगी हमें ख़बर मिली थी की पूरा में अपने चाचा के घर तुने उसे चुपा रखा है ये ही देखने के लिए तुझे अब तक सिंदा रखा था मुझे दोखा देगा तू मेरा ही नमक खा करके कमीने मुझे जान से मारने की प्लैनिंग करेगा तू तेरी वीवी इस वक्त पेट से है ना कल रात ही पता चला लड़कों ने बताया अब मारो इस साले को इसे देखने दो बाद में इसे भी मार देना नहीं बोला पंदर साल की उम्र में मुंबई आ गया था हाथ में सिर्फ साथी रुपे थे आज मेरे पास खुद की टाटा इंडी का कार है ट्राविल चलाता हूं अपनी बैंक में दो लाक रुपे हैं ये सब मैंने अपनी मेहनत से कमा कर जोड़ा है कमपनी है वह कमपनी उनके स्टाफ को रोज पिक अप और ड्रॉप करने का कॉंट्रेक्ट देने वाली है बस अगर वह कॉंट्रेक्ट मेरे हाथ लग गया ना तो मैं अच्छे तरीके से सैटल हो जाओंगा ऐसी बाते कर रहे हैं जैसे सब रट के आए हो प्रिया को में अचानक क्या फैसला लो कुछ समझ में नहीं आ रहा दरसल शास्त्री नगर मुझे काम से जाना है मैं बस निकली रहा था इसकी मा ने मुझे अचानक बुला कर अभी तुमारी बात मुझे बताई मेरी बेटी की जिन्दगी का सवाल है मैं जल्दवाजी में कोई फैसला नह करने की सोच रहा था मैं आपकी बेटी को सिंसरली बहुत चाहता हूं लेकिन मैं उसकी वज़े से ज्यादा इंतेजार नहीं कर सकता आप बस राजी हो जाए तो काफी है जो भी बात हो बता दीजिगा आपके पसंद के एक अच्छे लड़के को देखकर प्रिया के शादी कि उससे करवा देना और मेरी पसंद की लड़की देखकर मैं शादी कर लूँगा समय टाइम किसली वेस्ट कर हैं यह क्या दीदी यह इसे बारते क्यों कर रहे हैं कहता है कि प्रिया को देव साल से जानता हूं और एक साल से प्यार कर रहा हूं ये सब तुम पहले से जानती थी तुम ऐसे एन मौके पर आकर बताओगी ये सब घर में चल क्या रहा है हां किसी और लड़की से शाधी कर लूँगा क्या है यह प्यार व्यारख सबा मैं आपके लिए टिफिन तैар कर दून घे मैं क्या पूछ रहाigkeiten थो मुझे क्या बता रही हो मुझे खाग्ल समस्थी हो ग्या है प्रिया क्या है तुम्हारे पापा शास्त्री नगर जाने वाले थे ना अब आटो का खर्चा क्यों करना मैं छोड़ देता हूं ना बोल दोन को किराया आधा देंगे तो भी चलेगा आधा किराया ही कॉफी है वह क्या पसंद है तुम्हारी तुअ अपना रंग देख और मेरा रंग देख चाहे शहर में कोई भी कुछ भी कहता रहे लेकिन तेरी मां तुआ मर गई है ना अब सहर नहीं चाहरा है बड़ी शर्म से होती है अब ही भूला जिन्दा है मेरे एक ही ना है मेरे सहरे के लिए वही काफी है कुमार? कुमार, क्या हुआ? एक मर्द हमेशा चाहेगा, कि सिर्फ वो ही हमेशा आगे बढ़े एक औरत को आगे बढ़ता हुआ देखकर, एक पती को कभी खुशी नहीं हो सकती औरत चाहेगी कि वो अपने भाई बहन की हर खुशी को पुरा करे वो भी अपने परिवार के लिए कुछ करे, आखिर उसकी भी कोई खुशी होती है, लेकिन अपने देश की संस्कृती कुछ और ही है अच्छानक पॉस का बटन क्यों दबा दिया तुमने तुम और भोला दोनों भाई हो कहेंगे तो कोई नहीं मानेगा दोनों में कोई सिमिलारिटी ही नहीं है, क्या हुआ शिवा, सोचकर बताएंगे उन्होंने ऐसा कहा, इसमें सोचनी जैसा क्या है, वो उची जाती के है न, उसने पढ़ाई भी उची की है, और मैं पांच वी फेल, पढ़ा लिखा दूला क्यों ढूंते हैं, एक अच्छा क काम कर लेते हो, वो आइटी कंपनी का कॉंट्रेक्ट मिल गिया न, तब तो तुम्हारा स्टेट्रस बढ़ जाएगा, ओके शिवा, सब ठीक हो जाएगा, पता है, बाई, बोलो प्रिया, मैं इसी वक्त तुम से मिलना चाहती हूँ, कहा हो तू, तुम्हारे घर पर, गोपाल, उटना, उटना यार, देख तो कोना है, उटना, गोपाल, उटना, कोई बात नहीं, इन्हें सोने तो न, कल रात बहुत लेट आया था न, सुबह काम पर भी ने गिया, कोपाल, अरे भाग्चा मिली, तेरा पती आ गया, क्यों रहे, प्रिया से शादी करके शीवा खुश रह पाएगा, क्या, उसके बाप की शकल देखिये तुने, थोड़ी सी नजर हट गई ना, तो हमें भी बेच कर खा जाएगा, वो आदमी, वेलू, तुने बिल्कुल सच क क्या है, चे, आज भी पानी नहीं आया, कोई बत नहीं, कल ना लूंगा, अब देख तो साही, घर में कौन आया है, सॉरी प्रिया, क्या होँआ, प्रिया, पापा मान गए, पापा मान गए, येस, तुम्हारी कुंडली मांगी है, अगर हम दोनों की कुंडलीयां मिल गई न तो इसी महीने का शुमूरत पक्का कर देंगे, तो कोई शर्त भी रखी होगी, नहीं, कोई शर्त नहीं रखी है, ऐसे ही मान गए, लेकिन फिर भी, हम दोनों क्यों गलती करें, ये लो, लो, ये मेरी कुंडली है, तुम्हारी कुंडली में क्या लिखा है, हमें नहीं पता, लेकिन रिस्क्यों ले तुम किसी अच्छे से जोद्शी से मिलकर इस कुंडली से मिलती हुई एक नई कुंडली बनवा कर ले आओ कि शादी करना है तो करिये वरना कोई बात नहीं ये बात तुमने सोच समझ कर कही थी ना वस उसी से मेरे पापा इंप्रेस हो गए जीनियस हो तुम तो अच्छा मैंने सोच समझ कर बोला क्या वो भी है क्या कर रही हो हां ठिक गाने लगा दूंगे याद रखना क्या हुआ तुमारी फ्रेंड्स देख रहे हैं औरे नहीं यार बोलों इतने बातमिज नहीं है हाँ रूप मेरा सुन्दरा, सुन्दरा, तुम सारों की उमें दिल परा, हुँँँँँ कुछ बोले दिल परा, कुछ बोले जाने जान, मेरा दिल तो तुझ पर आया, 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 मेरी जान इस बोले दिल परा, इस बोले जाने जान, इसका दल तो तुझ पर आया, आया, बोले इसको जान दिल टो लुटा रे, तुझु पेमिटा रे, तुझु कह ानदी देदू बैर तो जान रे पन जारानी दिल पर जानी, तु ही मेरा अर्मा, तु ही मेरी शान रे मैं तो हू तेरी तु आख यसे रोका रे कुछ बोल तिल परा, कुछ बोल जाने जान इसका दिल तो तुझ पर आया, आया, बोल इसको जान इसको बोल तिल परा, इसको बोल जाने जान इसका दिल तो तुझ पर आया, आया, बोल इसको जान आक पार्रा इस तो मुझे दिखाओ तुम्ले1 आगे Art मेरे तो ले हज़िते एंप जो पेमे टारे तुझे के मेरे पदे दू मैं तो जान रे पन जा राहनी, दिल पर जानी तू ही मेरा अर्मा, तू ही मेरी शान रे कुछ बोल दिल परा, कुछ बोल जाने जान मेरा दिल तू पर आया, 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 मेरी शान इस बोल दिल परा, इस बोल जाने जान इसका दिल तू तू पर आया, आया, बोल इसको जान कि फुल एंड फुल के एक्सपोर्ट और्डर पर भॉरसा करके मैंने ये फैक्टरी शुरू की बीफ और मटन के छोटे-छोटे टुकडे कर कीमा बना कर पैक करने वाली मशीन है अभी तक मैंने पैकिंग भी नहीं खोली है बोलने वाले तो बहुत लोग हैं किया पैसे लगा यह मुनाफ़ा मिलेगा लेकिन मौका आता ही हाथ पीछे खिच लिया मैं कहीं कहने रहा है अरे सब जानवार एंड मौके पर यहीं छोड़ जाता है यह जगह ऐसे ही पड़ी है बस एक वाश्में छोड़ रखा है सुवरों को भगाने में लगा रहता है वो भी जानते हैं सर सर भोला ने एक लड़की रखी हुई है क्या आपने देखी है इस एरिया में उस लड़की को देखने वाला एक मैं ही हूँ वो भी अंदेरे में देखा था उस तरह की खुबसूरती तुने आज तक नहीं देखी होगी फिल्म स्टार भी क्या दिखते हैं बिखारी लगेंगे उसके सामने क्या सुंदर है क्या रंग है ऐसी दिखने वाली लड़की उसके साथ कैसे चले है यही सोचता रहता हूं मैं तो उसने उसे जिस बंगले में जरूर मिलता है हरे कुमार तुम यह कब है कि आओ मैंने तुम्हें देखा ही नहीं था पर तुम आयो करेक्ट टाइम पर पार्टी बस अब शूरू होने वाली है बोला अब यह अंदर ही है चलो चलते अपने आपको बहुत बड़ी तोप समझता है अगर मेरा भाई चाहे तो तू एमल है और अगर ना चाहे तो बस दो ही मिलिट में तेरे जिन्दकी राख हो जाएगी मेरे भाई के बारे में और उस लड़की के बारे में अगर तूने कुछ भी कहा तो सुनना सुबह एरपोर्ट के सवारी के लिए जाओगे क्या हाँ चला जाओगा तो फिर यहीं सो जाना ना हाँ मैं चलता हूँ दो दिन से सोयानी हो आँखे जल रही है मेरी अब तो ठंडी हो चुकी होगी अब क्यूं पी रहा है छे रूपे एक चाय की किमत छे रूपे कमाने के लिए मैं किसी जमाने में दर-दर की ठोक रे खाता था चलता हूँ वहां ठीक है बाई ब्रोकर आया था आप से मिलने बोला कोई घर देख रखा है क्या बाई नया घर लेने के लिए प्रिया ने का आया क्या मैंने लड़कियों की बाद कभी मानी है क्या घर देखने के लिए गए थे ना क्या हुआ तुम्हारे पापा शादी के लिए हां तो बोले पहले कुंडली कब बनेगी बस दो दिन और किसी अच्छे से जोच्छी सही बनवाना हम बहुत अच्छा काम करने जा रहें क्या जो तुम इतनी परिशान हो रही हो ठीक है कि तुम यह अकिली क्यों खड़ी हो वह इतनी रात को कुछ नहीं बस यूँ ही कोई प्रोब्लम है क्या है अगर तुम कहों तो मैं घर छोड़ सकता हूं मेरे पती एक हाफ़ते से गाय अभेशिवा मैं सब जगह ढूंट रुकी हूं फोन करो तो नौट रीचेबल आ रहा है उन्होंने एक भाई से थोड़े पैसे उदार लिये थे वापस नहीं दिपाए शायद वो लोग ही उन्हें उठा कर ले गए होंगे हाथ में पैसे लेकर चार दिन से घुम रहे हूं पता नहीं मैं कब उन्हें दोबारा देख पाऊंगी मैं क्या करूं मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है शिवा जान बुच कर वो लोग मुझे सता रहे हैं उस भाई का नाम क्या है इसी अरिये का है भोला भोला से ही उन्होंने पैसे लिये थे उससे मिलनी की कोशिश कर रही हूं नहीं मिल पाई यह मेरे दोस्त का घर है वो भोला के लिए काम करता है नई शिवा रहने दे लफड़े में मत पड़ लाचार लड़की है मैं दो साल से जानता हूं से लव मेरे की थी बीचारी माई के भी नहीं जा सकती चार मेने का बच्चा है उसका सब इसके पति की ही गलती है दो मेने के लिए पैसे उधा लिये थे लेकिन एक साल से घुमा रहा है जब उसे धंगाया तो पुलीस के पास चला गया इसलिए पुराबै को गुसा आ गया कि उसने पैसों का इंतजाम भी कर लिया है यार सेटलमेंट करना जाती है वो मदद करना यार देख शिवा तु भोलाबै से ऐसे नहीं मिल सकता है कसाई शेकुर को तु जानता है ना वो भोलाबै का राइट है कर सुबह उसकी तुकान पर आजा इस लड़की को भी लेके आना शिवा चल चलो भाई यह अभिश्यक की वाइफ है सर अभिश्यक बच्चन की वाइफ है कनेश मंदिर के पास जिसकी मेडिकल की दुकान है ना उसी अभिश्यक की वाइफ है तो सिर्फ अभिश्यक क्यों बहला बता इसके पती ने भुलावाय से कुछ कर्ज लिया था उसी के सेटलमेंट के लिए आई है का से चाय लेकर आया रहे नाले का पानी लग रहे तू कौन है मेरा नाम शिरा है ट्राविल्स कमपनी चलाता हूं आया आया मारे इरियम ही रहता है यह लड़की तेरी क्या लगती है पहचानकी है कई ने रहता है और आप किसी पैचन कस्टमर है तू ट्रेवल्स चलाता है यह तेरी कस्टमर है बस इतना ही ना और तो कुछ नहीं है ना तो फिर इतना शर्मा क्यों रहा है तेरा शर्मान देखकर तो मैं कुछ और सो मझ वेड़ा था इतना लाई है डेड़ लाग रुपे लाई हूँ यह बाद्शाह जी वह थाल में नमग लगा कर रख कराब नहों हो जाए ठीक है भाई तो रात में अपने पती को खुश रखती थी ना हाँ लाज़ पारी दे तेरा पती को हमारे आदमी ने नहीं उठाया किसीने गलत बताया तुझे तेरा उससे जगड़ा हुआ था तू ठीक नहीं थी या फिर वो ठीक नहीं था कौन जानता है तेरा पती किसी और को लेकर बागे होगा ठीक से पुछताज कर ले ओए ट्रबल्स लेजाई से यह क्य ज्यादा पैसे मंगना चाहते हैं क्या हुआ हुआ कुछ लाइ विना पीसे बताती है अब बताएं कितने दिन हैं् say umm 40,000,000 फelectर इतने पैसे देकर अपने पती ले जातु इतने तेरे पास अंसा कुछ नहीं शिवा मैं सब जानती हूं आभी ने एक लाक रुपे हीए लिय है मुझे से बात कर तू वो क्या है अभी शेक ने एक लाग रूबर का ही कर्ज लिया था व्याज वगिरा सब से ज़्यादा नहीं हो शिवा चाड दुकान की पीबी एक काम करतू मेरे साथ एक महीने रह ले पैसे देने की जरूत नहीं होगी तेरे पती को छोड़ दूगा आएगी सॉरी शिवा मेरे आत में कुछ नहीं है वो चितने पैसे मांगरे उतने देनी होंगे तू तो उनके बार में अच्छी तरह से जानता है ना भोला और उसके भाय के आगे हम कुछ नहीं कर सकते शिवा अब इनकी नजर उस मेडिकल शॉपर है दो देन और देखेंगे उनके पै अलो भाई बुला रहे हैं भाई आगया नमस्ते भाई तो अभिशेग का कोई रिष्टदार है क्या दोस्त हूं सर देख लो भाई इस जमाने में भाई-बाप कोई नहीं आता दोस्त की बीवी मस देखती है ना अबे घुर क्या रहा है शेकर घुर रहा है बोला अबे घर नहीं पहुंच पाएगा घुरता है कॉट दलूंगा ओई कितना लाया है पूरे है भाई चार लाक रुपे अब अभिशेक यह देखो डिपा क्या हुआ दुछ नहीं हुआ दिपा देखो तुम रोओ आगा अब हम आगे सब्टीक हो जाएगा तो अब क्या है क्या है क्या है दर्वाजा भी नौक नहीं किया मां पडूस के घर में गई है बस आती ही होगी यह मुझे तुमसे बात करनी है बार आप की अशनलियों दिश्वाजिए जन्म पत्री मांगी थी ना लेकर आया हूं मैं भी तुमस फे टो मैं ले लूइंगी है ठीक फ्री होने के बाद फोन कर दिया मैं बाद में तुम्हें दे दूँगा ए रुको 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 है ह् है इस ड्रेस में कहीं कॉफी का निशान था ना यह क्या है कुंडली का है मुझे जल्दी सिदे दो मां बस आने ही वाली है घर में सिग्रेट मत चलाओ दुआ नहीं जाएगा ना दोपर में ओफिस खाना लेकर मत जाना रेस्टरों चलेंगे लेकिन क्यों ऐसे ही कि यह लो दोजार निकल वाली है कमीने जोती शीने आप तो तेरे कहने के हिसाब से जनम पत्री बन वाली है खुश होने के बिजाए मूडव क्यों कर रही हो जस्ट इमाजिन तेरे घर में कोई भी ना हो बस तू और और तेरा बॉइफ्रेंड मेरा बॉइफ्रेंड लेकिन मेरा भरुसा भी तक तूटा नहीं है तूने सिर्फ एक पतली सी नाइटी ही पहनी हो उसके अंदर कुछ भी नहीं हो अचानक सिर्फ्रेंड आजाता है खुद कुछ धंकने के लिए तुम्हारे हाथ में कपड़ा भी नहीं है लाइफ में फर्स टाइम तुम्हें इस हालत में बिना कपड़ों की वो देख लेता हो कैसा लगेगा तुम्हें तो इसलिए तु अपसेट है ऐसे कोई घर में घुशते हैं क्या जरा से भी तमीज नहीं है अरे प्राब्लम वो नहीं है तो फिर वो तुम्हें ऐसे कपड़ों में देखने के बावजूर भी थोड़ा सभी ध्यान ना दे तु तुम्हें कैसा लगेगा बताओं मैं तो बह दूरे कपड़े में थी और वो रूम में घुश गया इसलिए तु नाराज है लेकिन हमारे शेह के लड़कों को लड़कियों की जरा भी कद्र नहीं है ना पर यहां खाना बहुत अच्छा मिलता है चलो आजाओ भाई यहां देखिए यहीं वो जगा है क्या हुआ भाई वो ट्रैबल्स वाला है जीवा कितने लोग हैं साथ में उसके साथ में एक लड़की है भाई वो ऐसा लड़का नहीं है वो खाना खाने ही आया होगा लगता है खाना खाने आया है भाई पिर भी उस पर नजर रखना ठीक है भाई सुनो ओडर कितनी दिर में ले आओगे बीस निट लगेंगे भाई प्रिया मैं बात्रोम होकर आता हूँ ऊजे ले ले आता हैै को उड़ी है बात्रोम हो वे एता है कुझगे! बीषिक्टेर भए रुगोड सम आए, शिर्णा को सब्य्सके दो किनि के रहं ुखते है, कि Vietnamese रिखेस की दिषार आटो बखैंगे जो खोगां रिखे टो पर पर नलत जो प्रींicz कंगी हम पॉड़न गला झाय कि लिए. हमने किसी को नहीं देखा भाई अचानक पीछे साकर मारा कौन था वो मुझ छुपा करका था भाई हम शकल नहीं देख पाए नमस्ते भाई इस महने के खतम होने से पहले आपको खतम करना चाहते खाबर मिलिये मुझे कौन है वो आदमी कौन है पता नहीं डोड़ रहे हैं आप थोड़ा सतर करिएगा एक ही जगा दो दिन से जादा मस सोना भोला का मटन का गोडाउन यही है यहीं पर एक हाफ्ते तक तेरे जीजाजी को लटका कर रखा था तेरे बेहन को भी यहीं लाकर मार डाला था बौडी को कहा दपनाया किसी को पता नहीं जाला झाला गल्हें नमस्ते सर यहां क्या अगर रहे हो सर प्रकाश की लड़की यहीं कहीं आसपास है वो ही दू-तीन लड़कों के साथ खोजने आया थेमें कौन वो चर्षी प्रकाश एक साल से उसके और हमारे लड़कों के बीच प्रॉब्लम होती आ रही है अगले अफते तक भोला भाय को मार अगले की धंकी भी दिया सर हुए है है का जुलों जनपत्रियों खूब मिल रही है मैंने अपने अनुभों में इतनी उत्तम जनपत्री आज तक नहीं देखी इतनी सटीक है जैसे यह इस जनपत्री के लिए ही बनी हो जानते हैं कितने लोग यह घर लेने के लिए आते हैं शादी के बाद आने के लिए यह सबसे बहतर घर शिवा अच्छी लोकेशन है सब्जी मार्केट भी पास महीं है अपनी कार भी सामने खड़ी कर सकते हो तुम क्या बलते हो हजार रुपे टोकन है बाकी का कल देतूंगा मैं जानता था तुम्हें ये घर दरूर पसंद आएगा अग्ले अप्टे रहने आजाओंगा तुम तुरंत मूड करका मत देखना तुम्हार सामने एक बंगला है देख रहो ना किसका है पता है यही वो घर है भोला की कीप का गर है तुमने वहां उस लड़की को देखा क्या कहते हैं कि उस जैसी लड़की इस शहर में नहीं है कभी घर से बाहर ही नहीं निकलती लगता है कि घर में कोई रहता ही नहीं है तब तो तुमने उस लड़की को देखने की कोशिश जरूर की होगी हां मा ढालूंगी तुम्हें दिमाग खराब है क्या तुम्हारा मिठाई का है कैसी है तुमसे तो कम ही टेस्टी है कैसे नहीं होगी आधे दिन की चुट्टी लेकर मैंने खुद अपने हाथों से बनाई यह आज यह पीली पटरफ्लाय है मेरा फोन कहा है किचन में होगा हाँ घर बहुत सुंदर है बहुत ही अच्छा है मुझे बहुत पसंद आया पेंट करवागर पनीचे लगवाएंगे तो सुपब हो जाएगा तुमने अपने दोस्तों के इस घर में एंट्री दी ना तो मैं भद्रकाली बन जाओंगी बोलो यहां क्यों आते हैं उनका अपना भ हाँ यार आज ही शिफ्ट हो जाएंगा हम लोग के बहुत हो जाता हो ना साहिक है मैं भी आज यह हो जाओंगा अरे लड़ु एलो यार काई चलिज़ा से लाला के लुक्माण चलिएता होता ना तो इतना बक्वास नहीं होता है तो इतना खरब लग लग रहा है प्रिया तुम कब आई बस अभी हाई प्रिया है लड्डु कहोगी क्या वैसे स्वाद इसका ठीक ठाकी है किसी सब्सक्री दुकान से ले आया होगा यह नहीं चाहिए प्रिया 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 लगता है प्रिया प्रिया से कुछяться हो गया आप स्वाल्ब कर लेना छहीक 2005 क्या मैं क्या है क्या लाट्डु क्यों घार्ण वियु उख्या है उस नोधी तुंह पूछा था क्या क्या क्यों सच सच बता तो भी बता यही कह रहा था ना उस दिन के उसकी बाप की शकल भी पता है लेकिन उसके सामने बोलने की क्या अश्रों थी तुझे हां भाई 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 पीछ जे पीछे पीछे कर दो भाई एक बात बोलू बोल आपको क्या लगता है कि उस दिन वो भोला भाई को माने आया था वो मुझे ही मारने आया था सिर्फ इतना ही नहीं उससे अपना चेहरा क्यों चुपाया था क्योंकि या तो जान पहचान का होगा या फिर वो इसे शेहर का होगा वो हमारे आसपसी कहीं पर है मेरे हाथ जरूर लगेगा प्रिया अब कुछ ज्यादा योवर कर रही हो तुम मेरी बात सुनो मैंने अपने सारे दोस्तों को मारकर भगा दिया आगे से वो हमारे आसपास भठकेंगे भी नहीं जैसा तुम समझ रहे हो ऐसे वो नहीं है शरम है उनमें सिर्फ एक बार कहा मैंने प्रिया तीनों प्रिया कट करने की बजाए ओन कर दिया तेरी लाइफ में इस समय तेरी परेशानी का कारण हम लोग बन गए ना बहुत दुख हो रहा है यार अब क्या करना बताया हम लोग यह ना ओय सौरी के स्पेलिंग बता तो पता नहीं यार अब क्यों पश्टा रही हो कल बहुत बार फोन किया था उसने लेकिन मैंने ही जिद नहीं छोड़ी सुभा से कोई भी फोन नहीं आया ठीक है फोन ज़रूर आएगा तू खाना खाला है अब कर दी शाहिद हलो अब कर सकता हूं तुम्हारा वुट बी मैं बीजी ओ कह दीजे ना मैडम वो कुछ काम कर रही है अभी बीजी है वाट क्या कहा आज कौन से कलर के बटरफ्लाइए पूछे आज कौन से रंका बटरफ्लाइपैना है पूछ रहे हैं पूछे हैं अग् थोड़ी तो शर्म करो तेरे मेरी नेना मिले नेना मिले नेना मिले तेरे मेरे नेना मिले तुझ में डूबे तुझ में डूबे हम तो रहे तुझ में डूबे मस्ती मस्ती महकी महकी रहे मिठ से है हां लब तेरे जान देखे हैं तेरे मैंने खाब सुनेरे सेरे मर हवाब हो मेरी जान हो महक से तेरी मैं महकी हूँ अंगंग मेरा तू रंग दे मैं हूँ तुछ में साथी तू मुझ में तू ही मेरा मन रे हाँ ये प्यार आरजू ये बोकार ये सब है तेरे बिना अधुरे मस्ती मस्ती महकी महकी रे मीठ से है हाँ अब तेरे जान देगे है तेरे मैंने खाब सुनेरे सेरे मर हवाब हो मेरी जान वीर पोर पिंसे से तेरे जान हाँ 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 कि उपर बात्नी है मैं उसे माले हिए बोज रहना है तेरी ही दिल पिया धड़कर मन के ओलम हे लोटकर फिर कभी आए नाओ रे पिया सुन रे अरे लागे नहीं अब कहीं मन मेरा उसनम तेरे बिना कहीं रे मस्ती मस्ती महकी महके रे मीझे से हाँ अब तेरे जाँ मीझे से अब तेर तेर माले खाँ सुन रे जार हाँ वो मेरी जाम वा देके है तेर मेर खाँ सूनर सेर मारा हवाँ कुछ मेरी जाम बड़ेए और सेNew बाल मंपमकर मतेश महीं यहो बाबा शिवा तू है बारिश में गाड़ी नहीं पैचान पाया रास्ता चोड़ लो तुझा शिवा जा बात क्या है तुझे नहीं पता पूला भाई पर हमला हुआ है किस ने किया पता नहीं किस ने क्रिकेट बैट से मा रहा है बहुत तेज चोट लगी है बैट के दो टुकड़े होगे जिसे दिमाग पर गहरा असर हो आया बैट के उन टुकड़ों को तो निकाल दिया है एक्च्वली इनके जान को कोई खत्रा नहीं है क्या हुआ कौमा में है उनके जान को कोई खत्रा नहीं है कभी भी ठीक हो सकते हैं अगले अर्टालिस घंटों में उठने के चांसिज है तुम घबराओ मत हाथ स्टेरिंग पर ही थी अपने आप खंबे से नहीं टकरा सकती किसी ने जान बुच का टकर मारी है बाकी नहीं मिला कहीं फस न जा इसलिए कातिल ने छुपा दिया होगा मारने की तेजी को देखा जाये तो मारने वाला हट्टा कट्टा होगा और भोला के, सर के, दाहिनी तरफ ज्यादा चोट लगी है मारने वाला भाय हाथ का इस्तेमाल करता होगा डीजल बॉक्स खराब हो गया शिवा दो दिन लगेंगे ठीक है कर दे अरे दिपाक यह डीजल बॉक्स निकाल दे भोला को उसने बैट से ही मारा है यह बात पूरे शहर में फेला दो अगर किसी को भी कुछ पता हो तो आकर खबर देने को बोलो पैसे मिलेंगे बोल दो अरे क्या हुआ क्या सोच रहे हो सर कुमार पूरा शहर एक कर देगा एक दो होते तो कोई बात नहीं थी शहर के हर बंदे के पास भोला को माने का कोई न कोई कारण तो जरूर होगा अब ऐसे में किस पर शक करें हम भोला किसी भी समय आके खोल सकता है डॉक्टर ने कहा है देखते हैं वह आके खोलेगा तो उससे ही पूछ लेंगे कुमार हम लोगों को दो लोगों पर शक है सुरजनेगर का प्रकाश और बांद्रा का मूर्थी मैंने तेरे भाई को नहीं मारा लेकिन मैंने मारा भी होता तो मुझे खोशी होती हूं इसे सडक पर तेरे दोनों हाथ पैर काटकर टुकडे टुकडे करके कुट्टों को खिलाओंगा अगर ही मत्र तो बचा लेका उठाव इसे कर दो कर दो कर दो शकर नहीं बताएगा तो कर दो मैं सच बोल रहा हूं कुमार मैंने नहीं मारा सर पता नहीं चल पा रहा है कहीं और मर्डर करके पॉड़ी यह नाले में डल गे हैं कर दो लगता है अस्पिताल में कोई जगडा देख लिया है डर गई बिचारी आओ उसे बुखार भी चड़ गया अभी डॉक्टर के पास से लेकर आ रही हूं है अंदर कमरे में हैं चले जाओ पगली उठो आज मैं ऑफिस नहीं जाओंगी डर लग रहा है तर पागल कहीं कि तुम क्यों डरती हो गुंडों का आपसी जगडा है उन्होंने मार पिटाई किये तो उससे हमारा क्या लेना देना चलो उठो सब्सक्राइब के लिए हमारी चार नहीं कारे चलेंगी अब से हमारी लाइफ बतल जाहेगी हनीमून के लिए कहां चलेंगी मा नीचे खाना बना रही है समझे थोड़ी दिर के लिए चाहे बिजली क्यों ना किर जाहे वह उपर नहीं आने वाली है तो तुम्हारे पास पंद्रा मिनिट का टाइम है मा के वापस आने तक तुम चाहो तो मेरा मैं ऐसा नहीं चाहती मैं एक अच्छी लड़की हूं शरीफ खानदान से हूं तुम्हारा मन हो तो कर लो हनीमून फिर कभी तुम तो उचे खानदान से हो ना है सोच लो हाथ में आया चांस ऐसे मत जाने दो पहले तो तुम अपना वजन घटानो चलता हूं ठीक है जाओ मुझे भी कोई जरुरत नहीं है कुछ भे समझ में नहीं आ रहा है कुछ न कुछ तो कड़बड है अब तू उस प्रकाश की ही बात ले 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 रोड पर गिडगिड़ाने वला मैं उसके सामने खंचर लेकर खड़ा था मरने वला था ये जानते हुए भी भाई को उसीने मारा है ये कुबूल करे तो भी मौत ना कुबूल करे तो भी मौत तू होता तो क्या करता हाँ मारा तेरे भाई को मैंने ही मारा है तुझे जो करना है कर ले ऐसा नहीं कहेगा क्या लेकिन उसने नहीं कहा था उसी तरह मूर्थी के हाथ में तो गं थी ना मान ले भाई को अगर उसे ने मारा होता तो वो भाई को बैट से क्यों मानेगा उसके हाथ में तो पिस्टॉल थी ना गोली नहीं चला देता मारने वाला कोई और है हम सब को बेवकूफ बना कर यहीं कहीं पर घूम रहा है एक बीज बना माने वाला को राई कर दो पर खूम रहा है यही है जिस रात भोला भाई को मारा था उसके दो गली बाद ही हमने से रोका था भाई तब किसी पर डाउट नहीं हुआ था भाई वरना हम उसे वहीं पकड़ ले थे यही है कुमार कोई डाउट नहीं है तब से हम लोगों ने कितने आदमी से पूछ लिया पुलिस वाले ने बोला भाई पर हमले करने के बाद आदमी भाग निकला है बोलो कुमार आप लोग कुछ दिनों तक सालेंट रही है उस ट्रेवल्स वाले का किसा मैं देख लूँगा हालो वेलो शिवा का है तो खुदी फोन करके पूछ ले ना फोन ना रिचिबल है मैं काफी देश से ट्राइ कर रहा हूं क्या बात है घुला भाई को जिस बैट से मारा था वो शिवा की गाड़ी से निकला है शिवा की गाड़ी से निकला सच सच बोल विलू शिवा ने मारा था क्या सच बोल वेलू शिवा ने मारा था क्या शिवा क्यों मारेगा यह नहीं हो सकता उसके खिलाफ इनके पास पक्के सबूत है वेलू कुमार तुम सबको पूछता अचके लुठाने वाला है कैसे भी भागने के कोशिश करो बाख्यों को भी फोन करके बता दो ए तो प्राइ टराफ्वान कर देट नहीं है तराफ्वान मेजय रख्वाना है यह तो प्रीवेड पिलेता है भाई, फिर भी अपनी जगह से नहीलता, सला कितना पिता है, हाँ? यह शिवा का दोस्त है ना तु तु ने अपना चेरा देखा है क्या वे तु कौने पहले यह बता कहीं मेरा हाथ नहीं निकल ले बोला तुम मारा गया और शिवा उसने कॉंट्रक्ट साइन कर लिया अब तो कानून भी हमारी जेब में है अब देखना किसकी बारात कैसे कैसे तु जाने के लिए पोला तान अरे जरा हत्या निकालतों वेलू अभी तक पकड़नमी नहीं आया ओटो फेक्ट्री में रहता है गोपाल को पकड़लिया ना मैनन जारी प्लेनिंग दो बता देथैं इसवा पेट्रोल टैंक परोगा या दुकान परोगा वो तो ट्रेवल की गाडि चलाता है ना गोपाल को पुपाल अबी नहीं पक तो बताओ मैं क्या करूँ उन में से किसी को नहीं छोड़ेंगे उस ट्रेवल्स वाले का पता तो राय तक लगाई लेंगे हम लोग कल ही तुमिला था ना कहां गया होगा वो कुछ पता नहीं अगले शुक्रवार को शुब मुहुर्थ है उसके पापा शादी से पहले आपसे मिलना चाहते हैं आप लोग यह मत सूचे कि आपकी जायदात से हिस्सा मांगने आया हूं मुझे आपका एक पैसा नहीं चाहिए एक बाप की तरह हम दोनों का आशिरवाद देना चाहें तो आ हाँ क्या हुआ तुम्हारे पापा ने कहा इसलिए यहिसतला कराया हूं अगर इसे ज्याधा शर्त रखेंगे तो मैं कुछ नहीं करपांगा हम् … वात्ष unthe सासुर्जी ने क्या कहा आएंगे ना नहीं आएंगे तो क्या तुम्हारे पापा शादी नहीं करेंगे तुम इतना चिड़ क्यों रहे हो यार चलो हास कर दिखाऊ ओटो कहा साब घर चलोगी भाई वो गनेश मंदिर के पास छोड़ दें बैठो तु इतनी रात को कहा जा रहा है काम ख़तम करके घर जा रहा था आपका सिर्फोन काम नहीं कर रहा है वो बैटरी लो हो गई थी तुन्हें ठीक कर दी ना कार एड़ी करके मली को पहुंचा दिया मैं कला कर ले लूँगा अरे वहां कहा जा रहे हो भाई सिद्धे जाना था एए एए आरे क्या हुआ शिवा वह कौन है इसकी आइटम बोला को मारेगा तू है बहुत बड़ा तोफ है तू बोला पर हमला करके तू शेर में जिन्दा रह लेगा है क्या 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 बोला को मारा है बोला को मार कर बैट अफ्री कार में चुपागे रखा आज बचेंगा नहीं है बड़ा बड़ा आजय प्टू यासक कर दो छ्रू भू। युतू घव। सिवा शीड़ा यवा यू थेवा प्हाAustो मिला प्टु सेटू बड़ा तू Jakar जीवा तू हादू जीवा बादू एंटू यॉू सबया पुदे। पुरी है पुरीक पुदियाले पुदियाल पुरीक ते हो जज कि लुगं लग कर पढार, फम जुट लगा। भ七 कर द은मने को लो लो कर देद जुट भ गाष्दिट लो कर देल niin कर दें भ कर लो लो लुटिँ, खेदी देदी दे कुमार कोई तक जाएगा कुमार पूरा रहे तो अपना है ना अरे रंग की टीशर्ट पहने एक लड़का पिंक कलर की चूड़ी दार पहने एक लड़की कोई भी कहीं भी दिखे तो तुरन फोन काने के लिए बोल कि मेरा ही है तुमने मुझे से लिया था नौ प्रिया यह जगह ठीक नहीं है चलो तुमने ऐसा क्यों किया तुमने भोला को क्यों मारा भोला को मैंने नहीं मारा है प्रिया मैं उसे क्यों मारूंगा किसी और का इल्जा मुझ पर लगाया जा रहा है ट्राविल्स गाडिया है हमारी हजारो लोंग चड़ते उतरते हैं जरा सोच कर देखो कोई भी उस बेट को वहां रख सकता है भोला को मिलकर यह बात बताएंगे तो सब ठीक हो जाएगा तुम डर पत्राव के जाएगा वहार कर दो झालेंगे ना पास जाएगा बाहर नहीं नीकल पाएगा वहार हमारे सारे आपियों को फोन लगा फासकर को आटो स्टन की तरफ से आने को बहुँर और हम लोग टास रोड की तरफ से जाएंगे चलो कि आज़ तो शिवा हम लोग सीधे किसी पुलिस स्टेशन चलते हैं पुलिस के पास जाएंगे तो वो हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे शिवा तुम अपने फोन कर लो उन्हें वहां से बाहर निकलने के लिए कहतो चलती मेरे घर वालों को तो कुछ नहीं होगा ना शिवा कुमार भाय ने हमें लोंग करना है का श्रवा कहा है कि को रुअ है मिख मैं जेए कुछ यह दीमा आजे जोना के जाओ है ज़का अ कए तुम भाग भट Hills क। श्रह यह कहां तो ऐखने टोंगने कहा है को यह टूमार यह दिमाग में यह तुमरे पास कुमार के लड़कों को पता चल गया तु कहां है बाहर निकलने के को जगा नहीं है एक तरव से भास करा रहा है दूसरी तरव से कुमार आ रहा है उन लोगों की बीच तो फस गया है बाबा कुमार से मेरी एक बार बात कराने की कोशिश करो में बोला को क्यों मारूंगा उससे अब आगे गाड़े नहीं जा सकते है गुमार चलो यहां से चलते है शिवा बासगर वो लोग उधार है चलो त्यादी चलो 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 जल्दी आजा बासगर वो है मार डालूगा कहीं बाग के नहीं जा सकता बेतू कुमार तेरे पीछे आ गया है बहुत साले के चर्बी है सुच रहा था हमसे भाग कर चला जाएगा क्यों रे तेरी गल्फ्रेंड मस्त है हाथ तो लगाया अगा ना अपने को बहुत बहादूर समझ रहा है तू चिंता मत कर वो मर भी गया तो रख लूगा तुझे हे जारो तुल से खेर लो इसे चलो भासकर कुमार के आने तक इस कुट्ट्य को काट डालते इन ता किनोंगा मैं ठीक है ठीक टीन जगा पर तीन लोगों को एक साथ बाहर करना है जारो प्लिध को प्लिध करना है वन ट्री ट्री शिवा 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 शाला यह तो हमारी पर फार रहा है इसके हाथ पर जाको है भाई इसके है जार जार भार ले झालियरर अस्टियोण भार अस्टियोग शे ए प्रोज हुन अगर माँ का दूपिया तो हाथ लगा के दिखा लगा हाथ पूरे घरवाले पसाड़क पनखा करतीया है तूने बोला को मैंने निमारा साथ मेरी बेटी ने क्या किया है वह तेरे साथ क्यूं मरे तेरा चाहे कुछ भी हो कोई भी माँ डाले तुझे लेकिन मैं अप्री बेटी की शादी तेरे साथ क्यूं करूगा क्यूं करूगा चोड़त मुझे चोड़त मुझे तुम कुछ दिन के लिए दिली अपने रिष्टेद वो लोग तुम्हें नहीं चोड़ेंगे तुम्हें नालेंगे तुम्हें चलो ना शिवा प्लीस प्रिया चुपोचाओ चलो चलते हैं तुम्हें गवराव मत नो ना शिवा सब कुछ तो डालो इस शहर में सुभा होने तक उसकी राख भी नहीं बचनी चाहिए अभी आप लोग यहां से चले जाओ मुंबई में मत रहो मैं क्यों यहां से चला जाओ मैंने क्या गलती की है टेक्टिकली बात कर शिवा एक आदमी भी हमारी हेल्प नहीं करेगा किसी ने हमें देख लिया तो मरे सुरेश और गोपाल को पकड़ के रखा है यार उन्हें भी क तब मैं 12 साल का था जब मेरी मा मर गई मेरे बाप ने दूसरी शादी कर ली उनको मैं शुरू से पसंद नहीं था घर से भाग कर चलाया कल तक वापस नहीं गया था यहां मुंबई आने के बाद ही चार दोस्त मिले मुझे प्रियासे मिला एक लाइफ मिली चार वॉलो बस मेरी कस्टडी में छोड़ रखे कंपनी ने यहां तक पहुंचने के लिए मैंने कितनी मेहनत की जानता है तो अब सब कुछ छोड़कर चला जाओ मैं कैसे चला जाओ कि तार जाओ मुझे ने लगता है कि एक काम उस ट्रावल्स वाले ने किया होगा तुझे ऐसा क्यों लगता है भोला पर जिस दिन हमला हुआ था उसी रात को हमारे लोगों को लेकर ये एरपोर्ट गया था रात के 11 बजे थे इतनी जल्ली वापस आकर भोला को मारेगा ये मुझे कुछ समझ भी नहीं आता है जब इस परेशानी को सॉल्व करने का सिर्फ एक कि तरीका है क्या तरीका है भाई भोला को ठीक होना होगा जब वो खुदी बतायागा कि उसे किसने मारा तभी तुम लोग बच पाओगे क्या हुआ है क्या हुआ सर और जेंटली मुझे क्यों बुलाया है सच में भोला को स्ट्राइबल्स वाले ने मारा है क्या ऐसे क्यों पूछ रहे साब कल मॉल के पास एक्रेट हुई छे अरतों को पकड़ा था हमने उसमें से एक मर्द दो अरतों के साथ पकड़े गए थे उन दोनों में से एक उन दों में से एक के पास भोला का परस था उसका एडर्स मैंने लिया हुआ है दो दिन के लिए जब तक पैसा रंद दो तक कमरे में राना का साना मैंने परस थे पास मैंने तो मना किया था लेने को रात के रात तुम लोगी शेहर से बाहर भाग जाओ अगर शेहर में देखा तुम दोनों को तो काट ड़ालूंगा यह तो आधे ही पैसे तेरी तो भॉला को तो मार नहीं पाए ना तुम मारा होता तब पूरे पैसे देता गलती हमारी नहीं है भाई उस समय पूरे दिन भूला भाई को फॉलो कर रहे थे उनके साथ कोई नहीं था लेकिन आती नहीं लग पाया आखेर में वो किसी होटल में चले गए उस होटल का नाम पंचरत न था हम लोग वहीं बार खड़े रेकर उनका इंतिजार कर रहे थे कुछ देर बाद वो वहां से गाइब हो गए उसकी गाड़ी वहीं पर ही थी उसके गाड़ी उसके आदमी सब थे सिर्फ वो ही नहीं थे हमने सोचा था वो अपनी रखैल के घर गया होगा इसलिए सीधे वहीं जाकर देखा वहाँ पहुचा तो ताला लगा हुआ था कुछ समझ में नहीं आया तो हम वापस चले आए तब ही हमने सडक पर एक गाड़ी को खड़े देखा उस गाड़ी के पीछे बोला भाई को किसी ने पहले से ही मार दिया था हमें लगा कि बोला भाई मर चुके हैं वरना हम लोग उसे वहीं मार देते मुझे तो अब बस पुलीस का ही सहरा लगता है चल चुप चप कमिशनर के ओफिस या कोट में जाकर सेरेंडर कर देते हैं कमिशनर ओफिस या कोट जाने से थोड़े समय के और मोहलत मिल जाएगी लेकिन भोला के लोग तुम्हारा पीछा करते रहेंगे शीवा किसी ना किसी दिन वो लोग जरूर तुम लोगों को मार डलेंगे शीवा च्छे क्या एर ऐसे फस गए हम लोग अब यहां से बाहर कैसे निकले मुझे गाड़ी चाहिए वो किसलिए बोला कि रख्यार को उठाऊंगा यह मुझे ठीक नहीं लगता बहुत रिस्क है 24 घंटे इनके घर में पहरेदार रहते हैं मेरे हिसाब से शीवा का यहां रहना ठीक नहीं है अगर अगे से बढ़कर शीवा ने कुमार या भूला को मार डाला तो भी उसके लिए प्रॉब्लम है उसके लोग चुप नहीं बैठने वाले या फिर उसके सारे ग्रूप को तुम लोग मार डालो हां इस घर में कोई लड़की रहती है या फिर हुआ में फेकी बाते हैं या फिर कोई पहली है इस घर में लोगों कुछ से बाते करते सुना है लेकिन आस्ता किसी और को नहीं देखा इस शेहर से पाहर जाने के लिए मैं तुम्हारी हर मदद करूंगा या फिर भोला के ठीक होने के बाद हम कुछ कर सकते हैं सोच लो अलो आलो शुनो भाई भाई बाई हलो शुनो तो शुनो हाँ को बादने चूरी कि नारी तरोंच नार में जार रृष टेस्टार तू उर सब्सकतार तू उडिता है इता हिमा है तूरा चेता है भुला को मैंने मारा है ऐसा मान कर कुमार मेरे पीछे पड़ा है अगर थोड़ी समझदारी से काम लेता तो इस बिचारी की शादी हो गई होती इसकी 15 साल की सारी मेनत को एक जटके में बेकार कर दिया कुमार ने मेरे पहचान वालों के घर जाकर कुमार जो धमकी दे रहा है वो उसे बंद करना होगा मेरे दोनों दोस्तों को छोड़ना होगा बीच में कोई दूसरा नया आदमी बात करने वाला चाहिए मुझे यह सब मैं कहूंगा तो कुमार नहीं मानेगा तू बोलेगी तो मानेगा मानना पड़ेगा उसे क्योंकि तू भोला के लिए कितनी दॉक्टर ने आकर यह बता है कि भोला मर गया कि यह क्या क्या रहा है यार सच्टाइट तो सिर्फ भोला ही जानता था ना अब वो भी मर गया तो तू बेक कसूरे इसका भरोसा कौन करेगा ची सोचा कुस्ता और हो कुछ और गया शीवा झाल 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 कि तेरा दोस्त कहा है अगर नहीं बताया ना साले तुझे किसी अउरत के लायक नहीं छोड़ूगा मैं अभी में कौन सा किसी अउरत के कामें आता हूं भाई तो नहीं बताएगा तू मुझे सच में कुछ पता नहीं भाई आ गया प्डाहूँaccord हुट प्युद्र प्युद्र कि अपनु परर नहीं है कि अठकाने कि आपक। कुमार, अब जिन्वा पकड़ा जाना चाहिए उसे खुद सामने से आकर मेरे पस सरेंडर होना होगा उसके घर वालों को और उसके सारे दोस्टों को क्या है तो ये निउस आज रात तक उस ड्रेवल्स वाले को कैसे भी मिल जानी चाहिए या फिर कोई तो लोग पुलिस्टेशन जाकर सरेंडर हो जाओ क्या हो गया मेरे बेटे को वह कुछ नहीं रह पाएगा यह सब करवाकर वह नाजाने कहां छुप गया है वसके बन ने मेरे बेटे को माल डाला है मेरा नेरा बेटा हम बोलना क्या कहा सुरेश को मार डाला यार अगर रात तक तुने मिला तो सुबह गोपाल को भी मार डाला यार शिवा मैं तुझे 15 साल से जानता हूं इन 15 सालों में तुने मेरी बहुत बार हिल्प की है मुझसे जितना हो सका वो सब मैंने किया शिवा अब आके कॉल करवाना रिस्क है गरत में समझना में की बात कहूंगा अगर जान रचाना चाहता है तो शेर से भाग जा रात पे या नहीं रहना मैं गॉपाल की मा बोल रही हूं चार पांच गुंडे घर आकर ताम की देख कर गए हैं बेटा अगर सुबह तक शिवा नहीं आया तो उसे वार डालेंगे ऐसा कहा तुम कहा हो बेटा कहो बोलो ना बेटा कहा नहीं मुझे इसे मिले दो दिन हो गए मैं शिवा बोल रहा हूं अब चिंता मत किछिए गोपाल को कुछ नहीं होगा मैं देख लूगा चल उतर चली जा यहां से गिले इसी रास्ते से तुझे और मिल जाएगा घर चली जा यह क्या किया यार अब वो हुमारे किसी काम के नहीं है भोला के लिए वो ज़रूरी थी कुमार के लिए वो कुछ नहीं है तुम यह गाड़ी लेकर अपने घर चले जाओ घर चला जाओ क्यों यह यह दो कि मैं कुमार से मिलने क्या रहा हूं अगर कि अगर तुछ तुम लोगों को चैन से नहीं देगा आप बस हो गया सब खत्म हो चुका है अब कुछ नहीं हो सकता है भोला को मारने वाला कौन है इसका पता लगाने के बाद भाद ही हम बच पाएंगे बताई हो सकता है क्या वह कौन है और इस समय कहा मिलेगा कौन जनता है गाड़ी का जो भी किरायों भर देना सुरेश की माँ से कहना कि मुझे माफ करते है प्रिया को बताना कि मैं उसे बहुत चाहता हूं प्रिया करते है प्रिया करते हैं उस रत वही लड़की मेरी गाड़ी में बैठे थी जिसे अभी बेउतार हमने भॉला के रखेल जब भॉला पर हमला हुआ था वो मेरी काड़ी में थी क्या हुए बैटी आना या नहीं वो तो घर से बहार ही ने निकलती थी ना तो फिर उस रात क्यों निकली वो वो भी अपना मूँ छुपा कर ताकि कोई उसे देखना ले क्या वो भी ने बादी याँ था वो याँ लुपा कर वो भी ताकि कोई बादी याँ क्या वो भी प्टार्वाँ कर दो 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 कर थाग गई यार हाथ में मुर्गी भाग गई यार दो गंटे इन तजार करोगी तो यहां से हर शहर के लिए बस मिलती है तुम्हें जहां जाना होगा बस में चर जाना मैंने देखा तो भोला की लवर गाइब थी मुझे कुछ समझ में नहीं आया इसलिए मैंने तुम्हें फोन करके यहां बुला लिया उपर आया तो बैठी रो रही थी मुझे शक हुआ तो चार-पाच ठपड मारे तो क्या-क्या पक रही है भोला भाई को उसी लड़की ने मारा है मैं कभी भी उस रासे से नहीं जाती थी मैं उसे देखकर डर गई मेरा तो गला ही सूग गया उस दिन सड़क पर कोई नहीं था कोई गवा भी नहीं था वहां रुखने पर डर लग रहा था और जगस में भाग निकले थोड़ा आग पता नहीं मुझे उस वक्या हुआ था एक मिनिट के लिए उस लड़की की बारे में सोचकर मुझे दया आ गई थी एक पुतली की तरह वो बेचारी बहीं पर बैठे हुई थी वो मुझे जरा पहचान नहीं पाई थी मैं उसे अपने साथ घर वापस ले आई थी उस लड़ हुए थे और इस लड़की को पेट में बहुत दर्थ था रो रही थी बीचारी डॉक्टर के पास उसे दिखाने ले गए थे बोला उस दिन इस लड़की को लेकर बाहर गया थे यह तुम्हों को कैसे पताने चला भाई ने हमें स्टेशन तक एक काम के लिए भेज़ दिया क्या हुआ है इस लड़की को पेट में दर्थ है दो दिन से परेशान है इसलिए डॉक्टर के पास ले जा रही हूँ तब से उसने बैट को हाथ में ही पकड़े हुए रखा था मैंने भी उसी वक्त देखा था मुझे को समझ में नहीं आ रहा था मालिक उस ड्राइवर को ज़रा भी पता नहीं चल पाया उश्वा तुने कहा था ना उस लड़की के साथ एक औरत भी थी उस घर में एक नौकरानी भी है भाई तुने चीजसे देखा अगर वो वहां की नौकरानी निकली तो पका भूला को उसकी रखिल नहीं मारा है अगर नौकरानियों में मिल गई तो मामला सॉल्व यह बात बाहर नहीं जानी चाहिए जी ट्रेवल वाले ने मारा यहीं समझ दो और इस खोब कहीं ले जाकर खतम करतो इसे भाई वो लड़की कौन है भाई कभी कोई फिल्म स्टार या निता की लड़की बताता है उससे है कुमार को पता चलने से पहले इसे खतम करते हैं एक काम तु डंग से कर ले तो उससे हर पास्टेंड में जाकर ढूंडो बैगनी रंग की साड़ी पहने किसी लड़की को देखा तुमने बैगनी रंग की साड़ी हाँ हाँ अभाई अभी उसे बस टेंड पर चोड़कर आ रहा है जल्दी चल यह क्या हो इसे कुमार से कह देना तुम लोगों की परिष्ययों निसलज चाहिए कि भोला को मैं नहीं मारा था मुझे लगता वो मर क्या होगा मैं समझी की मुझ पर कोई शक नहीं करेगा ऐस वाली की गारी में मैंने ही बैट डाला था शिवा का इस खुंद से कोई संबन नहीं है कि के साथ ही रही है वो कौन है अगर उसे पता चल गया तो परशानी हो सकती है कौन है यह फिल्म वाली तो मुझे नहीं लगती है मुझे तो इसका फोन पर बात करना भी गलत लग रहा है इसके पीछे जरूर कुछ कहानी है यार यह भोला को क्यों मारेगी दोनों की बीच में प्यार था वो कहां पर है गुमार विजयनागर में है वो लड़की मुझे चाहिए उसके हाथ आते उस ट्रैवल्स वाले को मार दूगा समझे शेखर गड़ी चला तुम हो कौन पता नहीं कि मैंने सोचने की बहुत कोशिश की लेकिन याद यह नहीं आता कि किसी लोकल कॉंट्रेक्टर की लड़की होगी यह सोचकर उठालाय थे बाद ने पता किया तो जाना कि उसका बाप इंडिया के 22 आमीरों में से एक है हाँ दुनिया का 22 आमीर है वो सालक करोड़ पती है हो मिनिस्टर उसके लिए टीवी में इंटर्वीज देने आये था तो तुम लोग सोच लो कहीं शकल दिखाने लैक नहीं छोड़ा हर कोने में च्छान भीन कर रहे हैं पुलिस वाले कोई दूसरे रूम का इंतजाम कर दिया होता मैंने उस लड़की को पिछला कुछ भी याद नहीं है इसे लाते समय सर पर चोट लग गई थी उसे इसकी आतास्या ली गई इसलिए अब तक जिन्दा छोड़ा हुआ है वरना अब तक तो पैसा वैसा छोड़ कर कपका मार डा मैं जोच रहा था कि इसे किसी सुनसान रोड पे चाहिए छोड़कर कुछ दिनों के लिए अपने परिवार के साथ इडिया छोड़कर कहीं और चरा जाओं तेरा घर कहां है तो जोड़ोंगा अपनी भासा चीत्रा जानती है बाप की किलोती बेटी है यह उसकी दौलत की किलोती वारिश अमेरिका से पढ़कर पिसली अपते वापस साइए और अगले अवते इसकी शादी है भाई भाई इंस्पेक्टर अलो शूटिंग ओडर कैंसल हो गया बोला तुम वापस आ सकते हो कि अधिक उसे ज्यादा दिन तक मत रखना जब आपका दिल भर चाहें मार डाल ना क्योंकि चब तक रखोगे रिस्क है क्या उखार लेंगे वो हां एक बात समझ लो कहीं भी कोई भी क्राइम हो तो पुलिस वाले देखते हैं कि कहां से फायदा होगा और तो और आसपास के दुश्मनों से पूछेंगे किसने क्यों किया होगा च्छानवीन होगी हम तो बिना क पुलिस नहीं चुछ सकती क्योंकि इनकी पहुच ही अलग है उसे ही घर के अंदर रखोंगा उसी में मज़ा है तो जे क्या पता बेवकूफ कहींगा अगर वो लड़की चाहती तो कबकी भाग गए होती हमें फस्ते देखकर छुडाने के लिए वापस आ गई वो कुमार उसे जरू माड़ा लेगा तो हम क्या कर सकते हैं इसने उसके भाई कुमारा और वो अब इसे जिन्दा चाहता है और बीच में हम लोग फालतू में ही फ ओड़की कहां है पहले मेरे दोस्त को छोड़े कुमार सुबाच हड़्ने को बोल दूंगा अभी बोल तोस्त को कुछ वा तो लड़की जिंदा नहीं बचेगी शेकर जो उस ट्रेवल्स वाले के दोस्त को बाहर चाने दो भाई को मारने वाला ट्रेवल्स वाला नहीं है कोई और है मैं अपने गाड़ी में आऊंगा तुम पीछे-पीछे आओ मुझसे अब उसका चेरा नहीं देखा जाएगा बेचारी इन्हें तु लेकर जा अंदर आओ ए तु ले जा चलिए जिवा का है रहे वो यहीं है भाई मुचे चलिए से माहर तु कुमार है मुचे चलिए से माहर तु कुमार हम घर जा सकते हैं अब है जाना पहले बाहर जाम आते हैं जा मैं कौन हूं कुमार बस इतना बता दो उसके बाद तुम मेरे साथ कुछ भी कर लेना मैं दोनों को टपका कर वापस आता हूं जा कुमार मैंने गड़ी मंगवली है लाता है होगा हे ओ ट्रेवल स्वाला का तुमला के बैटे हो बाहर निगलो प्रकाष जीवा कुमार से सब टायर पंचर कर दिया है कुमार अरे यार यार या सिंग्नल भी नहीं है प्लान बना कर हम ही आला है कुमार यार उखना ठीक नहीं लग रहा है मुझे चल चलते हैं शरम नहीं आती तुशे एक आदमी से डर करी जगों को छोड़कर भाग रहा है गेट पर दाला लगाए कुमार अधिया रिकल हाँ झाँ! कुमार और मटन वाला शेखर तोरण टाइम पर आ गए और उस लड़की को लेकर वो लोग चले गए मैं जुह में अपने दोस्त के गर चला गया मुझे इसके लाव और कुछ नहीं पता हवालाद में पूस्टाच करने पर यहीं बताया इसने बोला को मारने वाली वो लड़की ही थी यह बात उस ने खुद बताई यह कुमार कहां गया है पता नहीं बस यही प्रॉबलम है कुम कुमार के लौप बाकी के आठ लोग भी गायब हैं। उमार को अगर किसी और ने मारा है तो बाकियों की बॉडी का क्या हुआ। आट लोगों की बॉडी को डिस्पोस करना कोई मामूली बात नहीं है सर। लेकिन उनके साथ क्या हुआ होगा। तेरी तो लाश भी नहीं मिलेगी तुझे मारने के बाद तेरी प्रेमिका को पकड़ के ले आऊँगा उसे उसके परिवार के साथ अपने पैरों पर छुका कर उसके बाद ही मारूंगा वर मार जो प्रेमिका कर विलूंगा जो के जो घुकल के साथ भ़ के ले कि अडा प्रариयो बिशचच उसकता है क्दुचला पर उसकता है के अाफ इंड्ला ओय का फिरूचला जहीं मिलेगी जहीं ड़्हीं हम बाद ढ़य जए उसके आफि सी उना एजगा जड़ायों खाय है है! च क्राजब आज तो किया, आजा! आजाल, आजा! आजा al च, आजा! आजाल कर दो फ्रूपuno कर दो कुमार को हमने मारा है ये बात बाहर पता चली तो वो तो कार्टी डालेंगे पुलीस वाले भी नहीं छोड़ेंगे किसी को पता नहीं चलेगा कैसे पता नहीं चलेगा कि कि दूख्या है थी दर्व आपन को अच्छे तरसे कीमा बना कर पैक करने वाली मशीन प्रसुप्स कुछ नहीं लग रहा है इसे छोड़ देते हैं सर खोल दे इसे भोला से मटनवाला शेखर ने कई बार पैसे चुड़ाया है थोड़ा थोड़ा करके वो कुमार को पता चल गया होगा इसलिए उन लोगों की आपस महीं कोई प्राब्लम हो गई होगी आप इस मैटर को छोड़ दीजिए मैं देख लू चलता हूं सर मुझे तो यह अच्छा आदमी लगता है वैसे दोनों भाईयों ने ऐसा तो बहुत कमाया था और अचानक वो गयद कहां हो गए बिचारी वो लड़की लगता है प्रेग्नेंट है कह है वो नहा रही है श्रिवा एक साल पहले हुए हाथसे का आज तक भी कोई खुलासा नहीं हो पाया है और इस लड़की का नाम है गायत्री रामकृष्णा 35,000 कलोड की इकलोती वारिस श्री रामकृष्णा की इकलोती बेटी है गायत्री उमर 21 वर्ष 27 जुलाई 2011 से गायत्री गायब है जब वो शॉपिंग करने गई थी तो वहां से अचानक गायब हो गई आज तक उसका कोई पता नहीं चल पाया है लापता वाले दिन एक भूल का ये ट्याचु गुदा हुआ है तुम हट जाओ गायत्री तुम चाकर देखो हां शिवा हुआ है, ब coffinकशे का और मेरा दों है सबस्क्रीव है वो दोन ऑटागा गाभप्याज वो nuanced एक्टा करता है थाज़रा ब करता पाया झालेसे अचाएजिबादाध Methi टोनिकında कंजी तो बिल्द्टा ये सम टा purchase से बढू़ख चिक्पता है आई